नमस्कार दोस्तों, इनकी वर्तमान आयु 47 इयर्स है और ये बाय प्रोफेशन आर्किटेक्ट है। अब इस पाम को देखें तो बहुत सुंदर है, सब कुछ है, पर बीच-बीच में कहीं ना कहीं माइनस पॉइंट भी है। इनके जीवन में राहु रेखाओं का रोल ज़्यादा है, बीच-बीच में रुकावटें इनके जीवन में बनी हुई है और कंटिन्यू हर दो चार साल में, दो तीन साल में कोई ना कोई रुकावट इनके जीवन में आती है। पर ओवरऑल पाम देखें तो काफ़ी अच्छे संकेतों वाला है। <clears throat> इस पाम को देखें तो यहाँ पर स्पेस ज़्यादा मिला हुआ है। जब भी किसी के जीवन में इस पार्ट में स्पेस ज़्यादा मिलता है तो व्यक्ति कहीं ना कहीं ज़्यादा धनवान बनता है। और ये बहुत सिंपल सी चीज़ है, बहुत इजीली ये सुख प्राप्त होता है जीवन में व्यक्ति को। और यहाँ पर देखें तो इस पाम को कंप्लीट स्क्वायर ही गिन सकते हैं और साथ में थोड़ा सा हल्का सा रेक्टेंगल भी है। तो बैठे बैठे बोलकर कार्य करता है व्यक्ति अपने जीवन में और मेहनती भी उतना ही होता है। अंगूठा बहुत सुंदर है, फर्स्ट फैलेंज नुकीला है, तो कार्य के प्रति जिद होती है और बहुत बड़े स्तर पर इस तरह का अंगूठा लेकर जाता है व्यक्ति को। सेकंड फैलेंज भी अच्छा खासा है, व्यक्ति लॉजिक के साथ, तथ्यों के साथ अपनी बातों को सामने रख पाता है बहुत आसानी से। हाँ, बचपन में और जवानी में आर्ग्यूमेंट ये लोगों से बहुत ज़्यादा करते होंगे, तथ्यों के साथ, लॉजिक के साथ, पर जैसे जैसे उम्र बढ़ती है वो आर्ग्यूमेंट कम हो जाती है। हाँ, बीच बीच में दौरा पड़ता है पर काफ़ी कम हो जाती है। और इतना अच्छा अंगूठा हो तो व्यक्ति सक्सेसफुल ना हो ये बात में दम नहीं। हंड्रेड परसेंट इस तरह का अंगूठा व्यक्ति को सफलता दिलाता है। उंगलियां मोटी है और साथ में अंदरूनी मंगल भी अच्छा है, तो व्यक्ति शारीरिक रूप से काफ़ी एनर्जेटिक रहता है। फर्स्ट उंगली जो गुरु की उंगली है वो सूर्य के उंगली से बड़ी है, तो ये लीडरशिप क्वालिटी तो देती है, पर एक माइनस पॉइंट होता है इनमें, ईगो प्रॉब्लम। और ये ईगो प्रॉब्लम एक ऐसा है जैसे आज इनको पता चला कि इस उंगली के कारण ईगो है, ईगो का इश्यू आता है और ये बार-बार जीवन में कचोटते रहता है। जिसको बोल पाते वहाँ तो ठीक है, नहीं बोल पाए तो अंदर ही अंदर घुटते रहते ये लोग। ये डायबिटीज़ की तरह ये समझ लीजिए, ये आपको रोग मिला हुआ है और इस रोग को जैसे डायबिटीज़ वाला फेस करता है, कंट्रोल कर लेता है, मिठाई खाना है ये, वैसे आपको भी ईगो जब भी इस तरह का प्रश्न आए उससे आप अपने लेवल पर रूल आउट कर लीजिए, आप समझिए कि ये आपका प्रॉब्लम है, ये एक तरह का रोग है आपके जीवन में। बाकी ये उंगली लीडरशिप क्वालिटी देती है। यहाँ पर देखिए इनके फैलेंज भी सारे सपाट है। इस तरह के फैलेंज वाला बिजनेस माइंडेड होता है। उंगलियां छोटी है पाम के मुकाबले, तो हाथ के नीचे काम करने वालों की संख्या भी ज़्यादा रहती है। छोटी उंगली थोड़ी सी छोटी रह रही है। डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, चीज़ों को संभाल कर रखना, याद शक्ति, मनी मैनेजमेंट और अकाउंट, ये सभी चीज़ों में कहीं ना कहीं बीस से पच्चीस, बीस एक प्रतिशत की कमी रहती होगी। बहुत ज़्यादा भी छोटी नहीं है, पर छोटी है तो ये प्रॉब्लम तो रहता ही है व्यक्ति के जीवन में। पर जिस तरह का पाम है, हाथ के नीचे काम करने वालों की संख्या काफ़ी होगी तो वो लोग मैनेज कर लेते होंगे, पर व्यक्तिगत तौर पे तो ये प्रॉब्लम क्रिएट होती है। फर्स्ट फैलेंज उंगली का, जो बुध की उंगली है, उसका थोड़ा सा बैंड हो रहा है, तो व्यक्ति कहीं ना कहीं पैसा कमाने में अच्छा रहता है। बुध पर्वत देखे तो एकदम फुला हुआ है। इस तरह का बुध पर्वत अगर किसी के हाथ में, और साथ में यहाँ पर ट्राइरिडल भी बना हुआ है, ये भी बुध की शक्ति को बढ़ाता है। यानी विज्ञान हो गया, वाणिज्य हो गया, ये सारे गुण इनमें बढ़ जाते हैं जब यहाँ पर ट्राइडेंट आता है, और वो भी खासकर ऊपर की तरफ बनता है। तो ये एक खासियत है। यानी स्पष्ट वक्ता होते हैं, जो सामने दिखा कुछ भी मन में नहीं रखेंगे, सामने वाले को जैसा है वैसा बता देंगे, यानी कंप्लीट मन के साफ होते। इसका मतलब ये नहीं कि, कि आपकी सीक्रेट किसी के सामने बता देंगे, ऐसा नहीं होता। हाँ, सामने वाले का जैसा व्यक्तित्व दिखा, वो गलत कार्य करता होगा तो तुरंत बोलेंगे आप यहाँ पर गलत कर रहे हो, मन में नहीं रखेंगे। ये ओपन हार्टेड लोग होते हैं, जैसा जो व्यक्ति दिखा सामने वाले को बोलकर मुक्त हो गए। और इस तरह का बुध पर्वत व्यक्ति को सुंदर भी बनाता है, वाणी भी अच्छी होती है इनकी, ये सारे एडवांटेज होते हैं। और ये तो साइंस के स्टूडेंट है, अगर कॉमर्स का और आर्ट्स का भी स्टूडेंट रहा तो भी व्यक्ति कहीं ना कहीं बेसिक नॉलेज साइंस का और टेक्नोलॉजी का रखता है। तो ये एडवांटेज है इनके हाथ में। एक दो छोटी छोटी लाइनें हैं, जैसे ये लाइन यहाँ से निकल रही है हृदय रेखा से, तो ऐसे लोग ज़्यादातर विज्ञान से ही पैसा कमाते हैं। अब ये जो आर्किटेक्ट भी है, यहाँ पर भी कहीं ना कहीं विज्ञान ही यूज़ होता है, तो ये एक एडवांटेज है इनके हाथ में।
अब सूर्य पर्वत पर देखें तो उसके पहले मुझे यहाँ पर थोड़ा सा एक असमंजस्य की स्थिति है। एक यहाँ से निकला लाइन और यहाँ पर एक लाइन यहाँ पर भी निकल रही है और ये लाइन हल्के से आगे भी जा रही है, तो शुक्र वलय भी बन रहा है और ये लाइन भी इसमें जॉइंट होकर शो हो रही है, जैसे गुरु पर्वत की ओर जा रही है। मैं दोनों के प्लस माइनस बता देता हूँ। शुक्र वलय होता है तो व्यक्ति जैसे ही जन्म लेता है परिवार संपन्न बनता है, अगर बचपन से हो तो। ये एक एडवांटेज मिलता है व्यक्ति को। दूसरा एडवांटेज मिलता है, जहां आम इंसान एक हज़ार कमाता है वहां पर ये लोग लाखों और अच्छा हाथ रहा तो करोड़ों कमाते हैं। सेकंड चीज, यहां से एक लाइन निकलकर इसी पर्वत, इसी शुक्र वलय में मिक्स होकर आगे बढ़ रही है। तो जब सूर्य से कोई रेखा गुरु पर्वत की ओर जाती है तो ये भी हाई पोस्ट पर व्यक्ति पहुंचता है, कोई ना कोई अच्छे स्थान पर व्यक्ति जाता है, यानी कोई ना कोई अच्छा कार्य अपने जीवन में करता है और उच्च स्तर पर पहुंचता है। तो दोनों समीकरण साथ में मिलकर चल रहे हैं, इनके शुक्र वलय का भी फल मिल रहा है और इस लाइन का भी फल इनको मिल रहा है। सूर्य रेखा एकदम कमजोर है तो ऐसे लोगों को इजीली बेसिक सफलता जीवन में प्राप्त हो जाती है, इजीली। यहाँ पर विद्या रेखा भी बनी है तो व्यक्ति को बेसिक नॉलेज अच्छा खासा होता है और इस बेसिक नॉलेज के कारण व्यक्ति अपने जीवन में डेवलपमेंट भी अच्छा करता है। प्लस लोग इनको पूछ पूछ कर काम करते हैं। अब जो ये इनका काम है, इनको रोज डेली लोग पूछ पूछ कर काम करते होंगे, क्योंकि इस तरह की रेखा व्यक्ति को इस तरह का कार्य करवाती है। और अगर ये स्क्वायर कंप्लीट होगा, मुझे यहाँ पर दो तीन स्क्वायर दिख रहे हैं, एक ये दिख रहा है, एक यहाँ पर भी स्क्वायर दिख रहा है, यहाँ पर भी ये स्क्वायर भी अगर कंप्लीट होगा तो व्यक्ति का मल्टी सिटी का काम जीवन में होता है, फैला हुआ कामकाज होता है और अपनी आय से अधिक अच्छी तरह से व्यक्ति अपने जीवन में जीता है। यहाँ पर भी ट्राइडेंट बना हुआ है, ट्राइडेंट एपेक्स साइन बनी हुई है, तो ये भी सूर्य के पावर को बढ़ा देती है, यानी यश भी मिलता है, नाम भी मिलता है और दाम भी मिलता है। सेम चीज यहाँ पर भी इसी तरह का एपेक्स साइन बना हुआ है, यानी ये इसका मतलब होता है आपके हाथ में जो भी ग्रह है, मुझे कुंडली आती नहीं पर जनरली ये उच्च पर बैठते, इस तरह के जब ग्रह होते और फल भी उनका अच्छे लेवल का मिलता है जब इस तरह की साइन बनती है, तो ये भी एक एडवांटेज है। अब गुरु पर्वत पर है कि नहीं, वो क्लोजअप में हम देखने की कोशिश करेंगे वो साइन है कि नहीं। और इनकी जो फेट लाइन है वो कहीं ना कहीं ऐसा लगता है जैसे सूर्य पर्वत की ओर देख रही है, तो विदेश से धन प्राप्ति के योग भी इनके जीवन में बनते हैं जब इस तरह की रेखा होती है तो। और बुढ़ापे तक कंटिन्यू इनकम आते रहेगी। हाँ, माध्यम चेंज होते रहेंगे, तरीके चेंज होते रहेंगे एक सर्टेन एज के बाद, पर कंटिन्यू इनकम आती रहेगी। और एकदम फ्लैट शनि पर्वत है तो आलस क्या होता है इनको पता ही नहीं होता, इतने एक्टिव होते अपने जीवन में। अब गुरु पर्वत पर देखें तो यहाँ पर उभार दिख रहा है। इस तरह का उभार दिखा तो व्यक्ति के जीवन में पारिवारिक और सांसारिक तकलीफें रहती है, मतभेद रहते सांसारिक और पारिवारिक मतभेद भी जीवन में रहते हैं। इसका मैं उपाय दे दूंगा। बाकी ओवरऑल देखा जाए तो गुरु पर्वत अच्छा फैला हुआ है, तो व्यक्ति खाने का शौकीन होता है और अपने कार्य का विस्तार भी अच्छा खासा करता है जब इस तरह का गुरु पर्वत होता है तो। पर कहीं ना कहीं यहाँ पर उभार आ गया तो पारिवारिक और सांसारिक प्रॉब्लम रह, रहते ही है, मतभेद रहते ही है जीवन में। और यहाँ पर देखें तो एक लाइन और सेकंड लाइन, ये व्यक्ति को धार्मिक भी बनाती है, मल्टीपल इनकम के स्रोत भी व्यक्ति के जीवन में रहते हैं। मिस्ट्री साइंस जैसे एस्ट्रोलॉजी है, पामिस्ट्री है, उसमें इंटरेस्ट भी जागता है व्यक्ति का। तो ये सारे कार्य व्यक्ति को इस लाइनों के द्वारा मिलते हैं। अंदरूनी मंगल काफ़ी अच्छा उभार है। इस तरह का अंदरूनी मंगल शरीर में एनर्जी एक स्पोर्ट्स पर्सन की तरह या सैनिक की तरह होती है, एक तो ये खासियत। पर ये लोग बचपन में और जवानी में अच्छी खासी अपशब्दों का प्रयोग करते हैं, पर जैसे जैसे उम्र बढ़ती है वैसे वैसे कम हो जाता है, निकलता नहीं। ये पढ़े लिखे हैं फिर भी ये माइनस पॉइंट रहेगा ही इनमें। आर्किटेक्ट बन चुके हैं पर फिर भी ये माइनस पॉइंट रहेगा ही, चाहे हिंदी में बोलते होंगे या इंग्लिश में बोलते होंगे, पर ये प्रॉब्लम रहेगा ही इनका। सेकंड चीज, जब आपका अंदरूनी मंगल और बाहरी मंगल दोनों अच्छे हो तो जमीन जायदाद से रिलेटेड काम बहुत इजीली होते हैं व्यक्ति को, और ये लोग प्रॉपर्टियां भी अच्छी बना पाते हैं। इनको प्रॉपर्टियां बुला के एडवांटेज मिलता है प्रॉपर्टियों का। और यहाँ पर देखें तो एक मल्टीपल प्रॉपर्टी की साइन भी यहाँ पर क्लियर कट बनी हुई है। तो जीवन में एक से अधिक प्रॉपर्टियाँ भी व्यक्ति अपने जीवन में खरीदता है या निर्माण करता है। और इनको तो मेरी सलाह है, जब भी आपको मंगल किसी के हाथ में अच्छा दिखे उसको आंख मूंद के कह दीजिए आप जो भी पैसा कमाएं प्रॉपर्टियों में इन्वेस्टमेंट करिए, वो आगे चलकर आपको काफ़ी प्रॉफिट देगी।
बाहरी मंगल भी अच्छा है, जब किसी से मिलते होंगे तो एनर्जी के साथ मिलते होंगे, सामने वाला कंफर्टेबल फील करता होगा। अब ये जिस तरह का चंद्र पर्वत है, ये हंड्रेड परसेंट विदेश से संबंध लाता है। सेकंड थोड़ा सा दब रहा है यहाँ पर, तो बातें करने का शौक ज़्यादा रहता है व्यक्ति में, पर इस तरह का चंद्र पर्वत किसी न किसी तरह या खुद के माध्यम से या संतानों के माध्यम से व्यक्ति के जीवन में या तो घूमने जाओ या संतान वहाँ पर सेट हो जाए या आप लोगों का काम वहाँ का विदेश से हो, कहीं ना कहीं विदेश से संबंध ये इस तरह का चंद्र पर्वत लाता ही है। पानी अच्छा लगता है, दूध से बनी चीज़ें अच्छी लगती है, अच्छे परचेसर होते हैं, वैल्यू फॉर मनी परचेस करते हैं, ये सारे एडवांटेज और रिफाइंड सोच होती है इनकी, तो ये एडवांटेज इनको मिला हुआ है। और एक रेखा इनकी जीवन रेखा से चलकर चंद्र पर्वत की ओर जा रही है। ऐसे लोग चाहे तो विदेश में भी सेटल हो सकते हैं या बार बार आना जाना इनका लगा रहता है, तो ये एडवांटेज तो इनको मिल ही चुका होगा। यहाँ पर देखें तो एक बहुत बड़ा मनी ट्रायंगल और बहुत बड़ी बुध रेखा बनी हुई है। अब जनरली आर्किटेक्ट का अगर कोई व्यक्ति काम करता है, अगर कोई दुबई का आए या यूएस का आर्किटेक्ट का अगर पाम आए, तो उनके विदेश से संबंध रहते हैं, क्योंकि वहाँ पर ऐसे ऐसे फर्म है जो ऑलरेडी पूरे दुनिया का काम करते हैं। पर हमारे भारत में आर्किटेक्ट का इतना महत्व नहीं है जितना होना चाहिए। और इसकी जानकारी मुझे इसके लिए है कि मेरी खुद लड़की वो आर्किटेक्ट बन चुकी है, तो उसके द्वारा मुझे काफ़ी जानकारियाँ मिलती है। विदेश के लोगों में आर्किटेक्ट का ज़्यादा महत्व है, यहाँ पर आर्किटेक्ट को उतना महत्व नहीं है जितना डेवलप कंट्रियों में है, और उनका कंटिन्यू विदेशों से संबंध होता है। हाँ, यहाँ के आर्किटेक्टों का होता है कि नहीं मुझे इतनी जानकारी नहीं, पर मेरे ज्ञान के अनुसार होता नहीं, पर इनके हाथ में कहीं ना कहीं ये कॉम्बिनेशन दिख रहा है, विदेश का भी कॉम्बिनेशन, क्योंकि चंद्र पर्वत अच्छा है और मनी ट्रायंगल जब इतना अच्छा हो तो व्यक्ति के जीवन में धन की मात्रा अधिक मात्रा में आती है और अच्छा खासा धन व्यक्ति अपने जीवन में संग्रह करता है और अच्छे खासे इनकम के स्रोत क्रिएट होते हैं व्यक्ति के जीवन में। और इतनी अच्छी बुध रेखा हो तो व्यक्ति कहीं ना कहीं अच्छी सफलता जीवन में प्राप्त करता है अपने कार्यों में। यहाँ पर एक लाइन निकल रही है, ये बहुत बार व्यक्ति को पेट से रिलेटेड प्रॉब्लम कभी-कभी क्रिएट करवाती है। हाजमा का प्रॉब्लम व्यक्ति के जीवन में रहता है जब इस तरह की रेखा होती है तो, या फिर इस तरह की रेखा कभी-कभी ससुराल पक्ष का भी इन्फ्लुएंस ज़्यादा रहता है, ऐसा भी देखा गया है।
शुक्र पर्वत ट्रिमेंडस अच्छा है, एक पूरी फुटबॉल की गेंद की तरह शुक्र पर्वत है। ये व्यक्ति जब इस तरह का शुक्र पर्वत होता है तो थोड़ा सा कामुक रहता है। सेकंड, इनको गर्मी पसंद नहीं आती, लग्जरियस लाइफ होती है, अच्छे कपड़े पहनते, खुद का प्रेजेंटेशन काफ़ी अच्छा रहता है और लग्जरी के बिना इनको चलता नहीं। और ये लोग कमा भी लेते उतना कि लग्जरियस लाइफ जी सकते। तो ये सारे एडवांटेज इनको शुक्र पर्वत से मिल रहे हैं और ऐसा कोई माइनस पॉइंट इनके शुक्र पर्वत पर नहीं है। जितनी रेखा है मोटी, हाँ थोड़ी सी यहाँ पर बारीक रेखाएं दिख रही है, इसके अलावा कोई माइनस पॉइंट नहीं है। हल्का सा बंधन इनको जीवन में लगता होगा, इससे ज़्यादा कोई मेजर प्रॉब्लम इनके जीवन में शुक्र पर्वत से तो दिख नहीं रहा है। अब चलते इनके हृदय रेखा पर। हृदय रेखा देखे तो कंप्लीट गुरु पर्वत से शुरू होकर सीधी चल रही है और यहाँ पर फ्लैट लाइन भी बनी है, तो व्यक्ति कितना भी दुखी हो, थोड़ी देर दुखी होता है, उसके बाद खुशी ढूंढता है। और जब आपकी गुरु पर्वत से शुरू होती है तो व्यक्ति भरोसे लायक होता है, किसी के सौ रुपये भी बाकी होंगे तो सामने से देकर आएगा, इतने भरोसे लायक होते हैं। और हृदय रेखा काफ़ी उत्तम है, एक दो लाइनें नीचे की तरफ चल रही, ये मित्रों को या सगे संबंधियों को हेल्प करेंगे और वो पैसा वापस नहीं आएगा। और ये देखिए कंप्लीट टच होकर ही चल रही है। काफ़ी अच्छी उत्तम हृदय रेखा है, जीवन उत्तम तरह तरीके से जीता आदमी, बहुत ज़्यादा झंझटें व्यक्ति के जीवन में नहीं रहती। अब इनकी माइंड लाइन देखें तो माइंड लाइन लगभग गुरु पर्वत से ही शुरू होकर ये सीधी चलकर यहाँ तक पहुँच रही है। जब इस तरह की माइंड लाइन हो तो फर्स्ट तो गुरु पर्वत से शुरू हुई तो व्यक्ति महत्वाकांक्षी होता है और अपनी महत्वाकांक्षा पूरी भी करता है। और जब चंद्र पर्वत की ओर जाती है तो व्यक्ति का इमेजिनेशन पावर बढ़ता है और ये जिस फील्ड में है उसमें इमेजिनेशन पावर की बहुत आवश्यकता होती है और ये हेल्प भी करती है इनको ये लाइन। पर जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी इनमें धार्मिक भावना बढ़ती जाएगी। और एक माइनस पॉइंट होता है, बाहर वालों के लिए काफ़ी उत्तम, पर किसी न किसी परिवार का एक सभ्य हो, सदस्य होता है, उसको बहुत बोल बोल करते हैं, ये एक माइनस पॉइंट रहता है इनमें। और माइंड लाइन भी काफ़ी उत्तम है, कोई प्रॉब्लम वाली कहीं पर भी कोई माइनस पॉइंट दिख नहीं रहा है माइंड लाइन पर। अब जीवन रेखा, जो भी प्रॉब्लम दिख रहा है इनके जीवन का, वो इनके जीवन रेखा पर दिख रहा है। एक लगभग थर्टी वन के आसपास ये लाइन अगर पार करती होगी तो थर्टी वन के आसपास जीवन में कोई ना कोई रुकावट आई होगी। उसके बाद 35 के आसपास दिख रही है रुकावट, उसके बाद 39, उसके बाद 42, 42, उसके बाद 44, उसके बाद 47 और उसके बाद 50, 54 और 56। ये इतनी राहु रेखा है। अच्छा सब कुछ चलते हुए बीच बीच में रुकावटें क्रिएट होती है, कोई ना कोई आर्थिक नुकसान व्यक्ति को जाता है। इतनी स्ट्रांग राहु रेखाएं नहीं है, फिर भी सब कुछ स्मूथ चलते चलते गाड़ी को ब्रेक लगानी पड़ती है और गियर चेंज करना पड़ता है। तो ये कंडीशन इनके हाथ में है। तो 56 तक बीच बीच में रुकावटें आती रहेगी जो साल का है उस पीरियड में। और वर्तमान समय में ये बहुत स्ट्रांगली एक राहु रेखा ने काटी है, काटा है और एक 44 में भी स्ट्रांगली काटा था। उतनी स्ट्रांग बाकी की राहु रेखाएं नहीं है। तो यहाँ पर इनको महसूस हुआ होगा कि कुछ समथिंग डिफिकल्ट जीवन में, डिफिकल्टी ज़्यादा रहती है। पर ऐसी भी बहुत ज़्यादा स्ट्रांग भी नहीं है, पर फिर भी स्ट्रांग है। तो ये दो स्ट्रांग है, उसके बाद ना इधर स्ट्रांग है ना इतनी ऊपर की तरफ स्ट्रांग है। और जीवन रेखा पूरी चलकर यहाँ तक चल रही है और साथ में मंगल रेखा भी है, तो ये व्यक्ति का रक्षण का काम करती है। इससे ज़्यादा कोई बेनिफिट इस मंगल रेखा का नहीं मिलता। अब फेट लाइन केतु पर्वत से शुरुआत होकर नॉन स्टॉप यहाँ तक चल रही है। अब केतु पर्वत से जब शुरुआत होती है फेट लाइन, अब शुक्र वलय वाला हाथ है तो खाते पीते घर के व्यक्ति होते, जन्म के साथ ही व्यक्ति उन्नत होता है, यानी परिवार उन्नत बनता है, तो बेसिक रिक्वायरमेंट व्यक्ति के जीवन में इजीली प्राप्त होती है, पहली चीज़। और यहाँ पर देखें तो एक 31 के आसपास या 30 के आसपास एक कट लगा, एक 35 के आसपास कट दिख रहा है, एक 41, 39 के आसपास और एक 42 के आसपास कट दिख रहा है। उसके बाद एक कट उम्र लगभग 50 के आसपास है और एक कट 54 के आसपास है, पर ये सीधे कट है। 42 का थोड़ा सा क्रॉस में है और 39 का भी क्रॉस में है, तो ये थोड़ा सा ज़्यादा नुकसान देते और ये थोड़ी सी स्ट्रॉन्ग कट होने के कारण यहाँ पर थोड़ा सा ज़्यादा नुकसान हुआ होगा 41, 42 के आसपास।
और ये सीधी चलकर सूर्य पर्वत की ओर देख रही है। तो इसका मतलब होता है या तो किसी और का काम करना, किसी और के प्रोडक्ट को बेचना, या व्यक्ति विदेश से धन प्राप्ति की ओर इशारा जाता है। और बीच बीच में छोटी छोटी लाइनें और है जो मल्टीपल इनकम के स्रोत क्रिएट करवाती है अलग अलग समय पर। जैसे ये लाइन है, ये 42 के आसपास से डेवलप हुई, ये 44 के आसपास से डेवलप हुई, ये और है, यानी बीच बीच में अलग अलग माध्यम से पैसा भी आता रहेगा और ये पूरी लाइन सूर्य पर्वत की ओर देख रही है। तो इस तरह का जीवन है। ये जो भी थोड़ा कुछ भी प्रॉब्लम झेल रहे वो ड्यू टू राहु रेखाओं के कारण झेल रहे। बाकी अच्छा खासा मनी ट्रायंगल है और साथ में शुक्र वलय भी है और स्पेस भी अच्छा मिला हुआ है, तो सफलता तो अच्छी खासी जीवन में पाई होगी इतनी तकलीफों के बावजूद भी। तो आशा रखता हूँ इनके सभी प्रश्नों के जवाब इनको मिल गए होंगे और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।